टिप्पणी को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। टिप्पणी को इंग्लिश में आप comment, C O double M E N T comment या Annotation कह सकते हैं, A double N O T A T I O N annotation. या आप टिप्पणी को इंग्लिश में remark भी कह सकते हैं, R E M A R K remark. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि प्रोजेक्ट को लेकर उसकी टिप्पणी ने सभी का ध्यान खींचा, तो आप कह सकते हैं his remark about the project caught everyone's attention. His remark about the project caught everyone's attention. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैं नए प्रोजेक्ट प्रस्ताव पर आपकी टिप्पणी की सराहना करता हूँ, तो आप कह सकते हैं I appreciate your comment on the new project proposal. या अगर आप ये कहना चाहें कि मैं मेरी प्रस्तुति पर आपकी सकारात्मक टिप्पणी की सराहना करता हूँ, तो आप कह सकते हैं I appreciate your positive remark on my presentation. I appreciate your positive remark on my presentation.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।